नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि फिर से icds विभाग द्वारा एक पत्र जारी हुआ है, जिस पत्र में आंगनबाड़ी सेविकाओं को एक नया काम, एक नई जिम्मेदारी सौंप दी गई है कि अब आप लोगों को घर घर जाकर सर्वे का कार्य जल्द से जल्द पूरा करना होगा। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि समय समय पर विभाग द्वारा आपको नई नई जिम्मेदारियां दी जाती है। इससे पहले आप लोगों को मालूम होगा कि जो ताड़ी या नीरा बेचने वाले जो व्यवसायी हैं उनका सर्वेक्षण अभी हाल फिलहाल में ही कंप्लीट हुआ है। तो फिर से विभाग द्वारा एक नया पत्र जारी कर एक नया सर्वेक्षण करने का लिस्ट जारी हो चुका है। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि किस प्रकार का सर्वेक्षण होने वाला है, आंगनबाड़ी सेविकाओं को क्या करना होगा। वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देख लीजिएगा। और आज की ये वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। देखिए, ये जो लेटर है 9 फरवरी 2022 यानी कल शाम को ही ये लेटर जारी हुआ है। icds समाज कल्याण विभाग द्वारा ये लेटर जारी हुआ है, जिसकी संचिका संख्या है 634। इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds सह राज्य परियोजना निदेशक पोषण अभियान। तो ये देख सकते हैं कि राज्य परियोजना निदेशक पोषण अभियान के तरफ से ये लेटर जारी हुआ है। सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी, समेकित बाल विकास सेवा icds योजना बिहार, यानी कि पूरे बिहार के लिए ये लेटर जारी हुआ है कि पूरे बिहार में जो आंगनबाड़ी सेविका हैं उनको एक नया सर्वे करना है। आइए जानते हैं किस प्रकार का सर्वे होने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं इस लेटर का जो विषय दिया गया है यहीं से आपको क्लियरली मालूम चल जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के द्वारा घर घर जाकर 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के लाभार्थियों का सर्वे कराए जाने के संबंध में। जैसे कि अभी आप लोग जो देख रहे हैं कि 15 से 18 वर्ष का जो टीकाकरण चल रहा है उनमें कितने बच्चों को टीकाकरण दिया गया, किनका अभी टीकाकरण बाकी है, इनका जो रिपोर्ट है वो आपको विभाग में जमा कराना होगा। वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रसंग में दिया गया है राज्य स्वास्थ्य समिति स्वास्थ्य बिहार, बिहार सरकार के पत्रांक तिहत्तर सत्ताईस दिनांक चौबीस एक दो हज़ार बाईस के आलोक में। महाशय, उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि राज्य में कोविड नाइन्टीन संक्रमण से बचाव के लिए 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के लाभार्थियों का कोविड नाइन्टीन टीकाकरण कोवैक्सीन दिया जा रहा है, जिसका आच्छादन काफ़ी कम है। इस श्रेणी के लाभार्थियों में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण आच्छादन में सुधार लाने के लिए समेकित बाल विकास सेवाएं योजना अंतर्गत कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के सहयोग से घर घर जाकर वंचित लाभार्थियों की सूची तैयार कर संबंधित एएनएम के समन्वय से टीकाकरण में सहयोग किया जाना है। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि जो कोविड नाइन्टीन संक्रमण से बचाव के लिए टीकाकरण किया जा रहा है, तो इनमें जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं हैं इनके सहयोग से घर घर वंचित लाभार्थियों की सूची तैयार करनी है और साथ में एएनएम जो समन्वय है उनके साथ मिलकर ये इस टीकाकरण में सहयोग किया जाना है। तो आप लोग देख ही पा रहे होंगे कि बिना आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के कोई भी कार्य पूरा होने वाला नहीं है। अतः उक्त के आलोक में निर्देश है कि 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के लाभार्थियों को कोविड नाइन्टीन टीकाकरण में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के द्वारा घर घर जाकर लाभार्थियों की सूची तैयार कर टीकाकरण के लिए प्रेरित करने में सहयोग करने हेतु निर्देशित करेंगे। साथ ही जिला एवं प्रखंड स्तर पर समीक्षात्मक बैठक में भाग लेकर कोविड नाइन्टीन टीकाकरण में अपेक्षित सहयोग करेंगे। यहाँ पे नीचे देख पाएंगे जो icds के डायरेक्टर हैं उनका यहाँ पे सिग्नेचर दिया गया है। तो इस प्रकार से आप लोग देख पा रहे होंगे कि विभाग द्वारा फिर से आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को एक नया काम सौंप दिया गया है कि घर घर जाकर जो कोविड टीकाकरण से वंचित लाभार्थी हैं उनको टीकाकरण के लिए जागरूक करना है और जिनका टीकाकरण हुआ है या नहीं हुआ है इनकी रिपोर्ट तैयार करके आपको विभाग में जमा कराना है। तो आप सभी का आज के इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।